जो यह आज Land Rover Discovery आपके लिए लेकर आए हैं यह होने वाली है CBU Unit, 7 Seater, 5 Seater नहीं अब ही मैं लिखाऊंगा बड़ी क्लासिक चीज है, जो कि आपको बहुत हाइएंड और जो कि काऊँगा मैं सिर्फ इस CBU Unit के अंदर आपको मिलती है आपको ऐसा इंटीर नहीं मिलता है, यूशुली आपको जो Discovery में इंटीर मिलेगा वहाँ पर आपको सिर्फ यह पूरा प्लेइन लेदर मिलता है सबसे बेस्ट पार्ट इसमें मुझे लगती है कि जो इसका यह सेंटर पैनल है, यह काफी यहां पर आप देखेंगे तो आपको यूल हार्डली फाइंड बटन इसके अंदर भी आपको कैमरा इंस्टॉल मिलता है जो कि टिपिकली आपको बहुत ही हाइंड अपने देखा होगा तो हमने आपको आपको आटो बैगराफी में दिखाया था आज के इस दौर में आप SUV गाड़ी को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं और अगर एक ऐसी SUV हो जो आपको ओफ रोड और ओन रोड पे सेम कमफर्ट दे एक नेक्स्ट लेवल ड्राइविंग एक्सपिरियंस दे तो आपकी SUV में और ज़्यादा मज़ा आ जाता है आपको यानि कि जब आप उस गाड़ी को ओन रोड पे और नॉर्मल रोड पे चलाते हैं और जब आप उसे ओफ रोड इंग भी करते हैं तो आप आपको एक नेक्स्ट लेवल का मज़ा आता है उस SUV में आज आपके लिए ऐसी SUV ले गया हैं TCM डेली के स्टॉक से जो की रहने वाली है सेवन सीटर और देगी आपको लाजवाब फीचर्स के साथ लाजवाब कमफर्ट सुगाइज आज की जो SUV होने वाली है वो होने वाली ह नन अदर देन लैंड रोवर डिस्कवरी जो की एक बहुत ही होट सेलिंग प्रड़क्ट है आज के टाइम को देखते हुए यानि कि इसे आप लग्जरी SUV कहते हैं इसे आप ओफ रोडिंग के लिए भी यूज करते हैं इसे आप हर टेरेंड के लिए जैसे मर्जी रफें ट कुछ छोटे-छोटे elements कुछ छोटे-छोटे changes दिखेंगे जो कि हम throughout the video आपको दिखाएंगे और बताएंगे इस गाड़ी की क्या deal मिलने वाली है आपको मिलती है उस पर बहुत कुछ मेंटर करता है तो आज आपको TCM डेली से इसकी पूरी डील बताएंगे पुरा वॉकराउंड दिखाएंगे और बताएंगे क्या कुछ पैसे आपके पचने वाले हैं तो वीडियो को एंड तक देखेंगे तो चलिए गाइस बात करते ह बात भी काफी स्पेशियस रहने वाली है बीट फर्स रो सेकेंड रो पर आप जो है बैठते हैं फ्रंट लुक पर बात करें तो काफी आपको स्लीक से इसके हिड्लाम्स दिखते हैं जिसमें आपको ड्यूल फंक्शनल यानि इंडिकेटर एंड डेटा इंड रनिंग लाइ पर देखेंगे तो अप हेड्लाइट वाश्यर भी मिलते हैं तो नीचे की तरफ आप देखेंगे तो यहां पर भी आपको एर वेंट्स मिलते हैं जिससे इसकी जो है ड्राइविंग एक्स्पिरियंस और स्पूध हो जाती है साइड में आएंगे काफी प्यारे आपको ग्ल प्रासिक तच अप दिखते हैं यहीं पर अगर गाड़ी की साइड प्रोफाइल पर आये तो आपको स्पेशियर दिखेंगी और इसके लावा अगर बात करें गाड़ी की रियर प्रोफाइल पर तो यहां पर भी आप जो है इसके टेल लेंस देखेंगे जो कुई काफी कांटिना नहीं है इसके अंदर भी आपको कैमरा इंस्टॉल मिलता है जो कि टिपिकली आपको बहुत ही हाइंड स्वी में अकर आपने देखा होगा तो यह सीवी उनिट है तो यह इसके अंदर एक अड़न फीचर आपको मिलता है जो कि अभी अंदर भी दिखाएंगे आप था के यह थाफ को देखेंगे तो यहांपर आपकोosaur दैनंवाइप पर नीचे की तरफ एक और काम्रा सिर एक कैमडर तो यहां पर भी एक और कैमरा मिलेगा आपको आना नेचे की तरफ आपको parking sensors मलते हैं नीचे bumpers देखेंगे तो यहां पर भी आपको एक glossy touch-up मिलते हैं bumpers का और अगर मैं इसके boot को open करूँ तो electric boot मिलता है अभी फिलाल ये गाईडी 5-seater में convert की हुई है पीछे की दोनों seats आप fold देख रहे हैं और कितनी spacious है यह आप सकते हैं इनको यूजूली अगर मैं seven-seater बनाना चाहूं तो ज्यादा टाइम नहीं लगता है मुझे और इसके बाद भी आपको जो है अरहाम से space मलता है babysitting count होती है वैसे तो यह तो इसके फिलाल बूटकों मैं कर देता हूं बन और बात करते हैं मॉडल की यह आपकी लांड रोवर डिस्कवरी स्पोर्ट सी और डैनेमिक जो की रहने वाली है डीसल वेरियंट सीबी उनिट है तो गाड़ी के अंदर आपको आड़न फीचर मिल जाते हैं प्लस इसका इंटीर अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप एक बर इस सिर्फ यह पूरा प्लेइन लेदर मिलता है बड़ इसके अंदर आप देखेंगे कि काफी डॉटेड आपको जो है और इसके साथ आप देखेंगे तो यहां पर आपको जो है रेड स्टिच के साथ पूरा इंटीर यानि सीट कवर से लेके आपके डैशपोर्ट तक जो है आ तर्फ पर देखेंगे तरफ देखेंगे नीचे के सीवेंट सब कच घंटर्ल आपकर जो है टाच फैनल रहते हैं सेंट्र में वुडङन पैनल मिलते हैं बड़ी क्लासिक गटार लॉम। का जो है ओड़ो मिटर मिलता है गाड़ी चली फॉर्टी थाउजन किलो मिटर विस सर्विस रिकोर्ड फ्रंट सीट देखेंगे काफी स्मार्ट ली जो इसके अंदर हाइट एजस्टेबल ऑप्शन भी रहता है फ्रंट सीट में देर सीट की बात करते हैं तो यहां पर आप द आप आम रेस्ट यूज कर सकते हैं जो कि इसली दो लोग शेयर कर सकते हैं का पोल्डर का उप्शन भी आपको मिल जाता है पीछे की तरफ आपको एसी ब्लॉर मिलते हैं उपर की तरफ अगर देखेंगे तो गाड़ी के अंदर आपको मून रूफ मिलती है जो कि आपको कही भी लॉंग ट्रेवल पे जाते हैं तो अटलिस्ट आप जो है बार के वेदर का मजा ले सकते हैं तो ओवरॉल गाड़ी का वाकराउंड देख सकते हैं आप बड़ी क्लासी लुक के अंदर मिलती है बड़ी स्पोर्टी फिल कराती है जो इसके जितने भी ब्लैक एलिमेंट् अंदर इंटीर है वो इसको काफी स्पोर्टी फिल कराता है गाड़ी के अंदर पावर है पारी के अंदर लॉक्स है और बात करें अगर गाड़ी की रोड प्रेंस की तो अंड़ाउटली अगर इसे प्रैक्टिकल वे में चलाएंगे तो आपको पता लगेगा कि ये SE R-Dynamic गाड़ी चलिए अप्रॉक्सीमेटली 40,000 किलोमीटर रहने वाली है सिंगल ओनर्शिप HP नंबर रहेगा Fancy 7200 और गाड़ी की डील की अगर बात करें तो गाड़ी मिलती है आज आपको TCM के स्टॉक से 55,000,000 यानि 55,500,000 के अंदर आज ये गाड़ी आपको मिलती है TCM डेली के स्टॉक से जोकी रहने वाली है नेगोशियबल प्राइस के साथ स्क्रीन पर नंबर चल रहा है साहिबा का रीच आउट कर सकते हैं बेस दील के लिए इसके अलावा भी अगर आप कोई और गाड़ी ढूंड रहे है तो उसके लिए भी TCM डेली को जाके इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं हमेशा 40-50 गाड़िया सिर्फ लग्श्री कार्स जिनकी प्राइस ब्राइकेट स्टार्ट होता है 25,30,000,000 से करना चाहते हैं टेस्ट ड्राइब लेना चाहते हैं तो TCM डेली पर आईए जो की राजंदर प्लेस में है और यहां पर आगे चेक कीजें इनकी वाइड वराइटी आपको आज का यह हमारा ओफ रोडिंग स्टीवी किंग पसंद आया होगा तो प्लीज कमेंट करके बताएए कैसा लगा आज काई व्लोग अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेर, कमेंट दूरू कीजेगा और चैनल पर पहली बार हैं तो अब नहीं बताऊंगा क्या करना आपको प्लीज जाहिए सब्सक्राइब कीजे लेदा आप सिल्विदा फिर दुबर मिलेंगे ऐसे इंटरस्टिंग व्लोग के साथ जब तक, टेक केर, बाब बाई थैंक्यू सो मिछ गास